आज की केबिनेट में छे बिंदूओं पर चर्चा हुई इसमें से कुछ बिंदूओं के बारे में मैं आपके साथ दनकरी साज़ा करूंगा और कुछ बिंदूओं के बारे में एरे सहोगी सिमान सिधार्प ना सिंगी आपके साथ दनकरी साथ करेंगे जो पहला मद है जन्पर्द गोरगपुर में शहीर अस्पाः उल्ला खां काड़ी उद्धान के निर्माड काड़ से संबंदित रोजना प्रस्तार के संबंद में ह इसमें प्राणी उद्धानों की स्थापनक और देश से वन्द जीवों का संदक्षण एवं संबर्धन किया जाना है उत्तप देश में दो प्राणी उद्धान करंसे लखनोग एवं कान्पुर में स्थाप देथे हैं शहीद अश्पाक उल्लाख खां प्राणी उद्धान गुरद्पुर की स्थापना दोजार आट नौ में प्रस्तावित की गई थी फोक्त निर्मानदीन प्राणी उद्धान लगवक 121.34 एकड़ शित्रबल में प्रस्तावित है एकड़ शित्रबल में प्रस्तावित है और इसमें इसमें जो अलग लग जो काम होने हैं उसके लिए जो अनमोदित जो लागत है वो 181.82 करोड है इसमें रख्या रोपड़ भी है LED स्क्रीम भी है प्रसास्तिक वहन भी है वीडियो कॉंप्रेंसिंग सिस्टम भी है यह तमाम चीज़ें इसमें है 3D ठेटर भी है इस सारी फस्लीटी इसमें रहेंगी अगला जो मद है प्रदेश की अंदर 2019-2020 में कराए जा रहे हैं समस्त्र रख्या रोपनेटू निशुल को पौद उपलब्द कराना जैसा कि सब जानते हैं कि एक बहुत बड़े अभ्यान की तरह तहट हम लोग पूरे प्रदेश बर्में ब्रख्यार उपन के अभ्यान हमारे हम शुरू हुए हैं उसी क्रम में आने वाले समय में भारत की वन सर्विक्थन वन श्तिती रिपोर्ट 2017 के अरुसाथ प्रदेश के खुल भौगले चेत्र फल का 9.18 प्रतिशत चेत्र वनावरण एवं ब्रक्षावरण से आच्छांदित है भारतिय वन सर्विक्षन संस्थान दहरादून की 2017 की जो रपोर्ट के अनुसाथ 2015 के सापेक्षत राज के ग्रक्षावरण तथा बनावरण में समय के तुरूप से 606 पर किलोमीटर ब्रति हुई है इसमें बड़ी बात यह है कि वर्स दोजारनीस वीस में प्रदीस में 22 करोड पौधों का रोपड किया जाना है और इसके लिए ग्रामजी चित्रों के लिए ग्राम पंचायत को मूह लिकाई मानते हुए प्रतिक ग्राम पंचायत हितू सामदाइक भवन नहर रोड स्कूल ग्राउंड्स और कास्तकार की जो निजी भूमी है प्रक्ष और प्रक्ष अविभावक एसकर केस का काईटल है एक ब्रक्ष अविभावक ग्राम प्रदाम की अत्रिक्त मनुनित किया जाएगा इसका में मोटिव है कि हम आने वाले समय में अपनी जो अवारी आने वाली जो जनरेशन है उसके एक बहतर पर्यावरण एक अट्मोस्पेर दे पाएं उसके लिए इसको जन आंदोलन की रूप में सरकार ने बनाने का एक संकल्प लिया है इस ब्रदी से जन सामाने को हने वाले पर्यावरणी लावों के अत्रिक्त किसानों की आए में तता प्रदेश की हरित्मा में ब्रदी होगी तीसरा जो एक मद है अभी माने राजपाल जी के हाँ जाना है प्रस्तावित है जो आगामी जो हमारा ब्रदान सवा सहसन है 28 फरवरी 19 को दोनों सद्रों का सत्रावसन कर दिया गया था और उसकी एक नियामवली होती है उसी के तहट 28 जुलाई 2019 को उत्तपरदेश ब्रदान मंडल के दोनों सद्रों का सत्र गुलाई जाने का प्रस्तावित है 28 जुलाई 28 फरवरी को सत्रावसन हुआ था 28 जुलाई 2019 को दुलाया जाना प्रस्तावित है अगले मदों के वारे में स्रीमान शदात नासीम जी आपसे दानकारी साजा परें यह चौथा बिंदू है वो गुरुपुर में महंत अवेदनाथ राच्य महाविद्याले का है इसके अंदर जो महाविद्याले में कारे होने हैं उसके अंदर भवन है होस्टल है आडिटोरियम है मल्टी परपस हॉल है इन सब का कारे करते समय जो री एस्टिमीट जो आया है उस पे यह 30.34 करोड लगेगा उसके अनमुदिन के लिए आया था तो उसको अनमुदित किया गया है इन कारियों के साथ 30.34 पहले यह पुरानी स्कीम है यह 10.78 करोड से शुरू ही थी मगर अब उसके अंदर नहीं नहीं चीज़ें करी जा रही है और भी चीज़ें लाएं हैं तो उसको रीवग करते वे यहां तक ही अब एस्टिमेट आया ह जो पांचवा जो बिंदू है वो बहुत ही महत्पूर्ण है यह एक अंब्रेला एक्ट बनाया जा रहा है यह अंब्रेला एक्ट इसके लिए बनाया जा रहा है क्योंकि उत्तरपदेश के अंदर 27 निजी विश्विद्याले चल रहे है 27 27 और 27 जो चल रहे हैं सब अलग-अ एक्ट के माध्यम से इन लोगों को इन लोगों का सैंक्शन किया जाता रहा है और अभी तक ऐसी कोई विवस्ता नहीं है कि एक समानता लेकर आए जिस समानता के कारण जो गुणवक्ता का विश्य है जो सत्र चलने हैं अध्यापकों का है यह सब चीजे और अनेक और चीज जो एक साथ लेकर एक कंट्रोलिंग बॉडी की तरह ला सकते हैं या उसके ओपर मॉनिटरिंग हो सकती है राच सरकार को इसकी बड़ी इनमें दिक्कते भी आती रही है और पी स्ट्रक्टर्टर्स हैं यह सब जो हैं यूजी सी के गाइडलाइन्स हैं उनको लागू करवान अनिक प्रकार की चीज़ें इसमें आती हैं तो इसको लेते वे जो बेस्ट प्रैक्टिस हैं जो इंटरनाशनल यूश्टी में भी चलती हैं उनको भी यहां पर लाने का प्रयास किया गया है तो इसलिए यह उत्रप्रदेश में निजी विश्विद्यालों की स्तापना और इसका मत जो लक्षे है वो आप लोगों को बता दिया अंब्रेला एक बताने का इसके अंदर अनेक प्रावधान है जो की डीटेल्स है काफी जो अलग से प्रेस नोट में देंगे कि तीस प्रैस आएंगे आपके पास हैं फीस कभी इसमें आएगा फीस का जो रेगुलर बॉडी है वह हमेशा निर्धारित करती है एक फीस ट्रक्चर तो वही इस पर लागू होएगी तो वह अलग लग जो रेगुलर्टी बॉडी है उनके अधार पर होएगा इसके अंदर कोई युनिवर्स्टी लगा के चला जाता है और उसमें बच्चों का एड्मिशन होता है तो इसलिए एक एंडावमेंट फंड भी रखा गया है पांच करोड का मगर वो कभी-कभी होता है कि उससे पूरा ना पड़े वेकि बच्चों की डिगरी फूरी करवानी है तो एक सालरी स्रक्चर है वहां पर अनेक इंफ्रस्रक्चर जो चलता है तो उसके एक एंडाव करके अधीन कर दिया जाएगा और उसको उसके आधार पर जो बच्चों की डिगरी पूरी करनी है उसके जो खर्चा आएगा वो पूरा करवाएगा तो राज सरकार उसको फिर मैनेज करेगी यह इसके अंदर रखा गया है अभी तक जो तनी प्राइविट आपने देखिए सब्सक्राइब कर देखते हुए और इसके एक लैंड एरिया प्रावधान होता है उसके तहत मॉनिटर होएगा यह सब चीजें को देखते हुए और इसकी एक लैंड एरिया जो कहीं उन्वेस्टी आपके शहर के अंदर आती है अर्बन आती है तो मिनिममं 20 एकर चाहिए उसके लिए और जो आपकी ग्रामीन में आती है वह 50 एकर की इसके अंदर लैंड एरिया का इसकी आउशकता है जो 27 जो चल रहे हैं यह तो नए के लिए होगे जो 27 चल रहे हैं उनको एक साल के अंदर इन चीजों के अंदर उनको जो आक्ट के तहते उसको अपने अपने आपको उस उन्वेस्टी को उसके अंदर लागू करना पड़ेगा यह सब चीजे हैं डिटेल में और आपनों को मिल जाएगा तो उसमें आप देखेंगे अलग से हमाई बीच में हम लोग के ACS भी बैठे हुए हैं उसक्षा विपाग के उनको भी आपनों के कोई प्रेशन बाद में हैं तो आप जरूर उसके एक सिक्षा सेवा अधिकरण का गठन किया जा रहा है I believe double Ginsburg के सास के आले हैं कि हम लोग के सास के सहायतनाव प्राप महवध्याले जो आपि इसास के जो आपके प्राप зал जो रहते हैं माधनिक स्क्ष संस्थान साथ-साथ जो प्रात्मिक और उचप्रात्मिक बेशिक विद्धाले होते हैं इनके अंदर बड़ी प्रॉब्लम्स आती रहती है और उसका निस्तारण क्लिक से होनी पाता है कोट्स में केसल चलते रहते हैं तो इसलिए एक बोडी बनाई जा रही है जिसको कहते हैं उत्रपदे सिक्षा सेवा अधिकरण और ये विवादों का शीक्र निस्तारण कर सक वैंगे उस दिशा में ये निड्णे लिया गया है और य है पाध्यांजिए अभी माध्यम से लेकर आ रहे और इसन प्रावधान होएंगे कई जुक्र 66 इंदर अधिकरण के अंदर अध्यक्ष है एक उपात्यक्ष जो नाइक नाइक होँएंगे एक उत्यक प्रसाश्यक होएंगे उसके अंदर minimum तीन अन्य नाइक और प्रसाश्निक सज़श्य भी होएंगे तीन तीन अलग होएंगे और इसके अंदर जो लागत है वो 6.15 करोड की है जो आएगा और इसके अंदर एक और प्रावधान है कि आपने इस अथारिटी के पास गये वहां पे आपको लगता है कि आपके साथ जो न्याय है वो पूरा नहीं हुआ है तो 90 दिन के अंदर आप उछ न्याले में भी अपनी अपील कर सकते हैं तो विदिन 90 डेज जाना पड़ेगा इसके अंदर ये भी रहेगा तो ये अच्छे विंदू थे और आपके बीट में रखा है कोई आलक से कोई प्रेशन हो तो जो पूरा है कि इस पर एजुक्रिशन वाले में त्रिवारी जी से कुछ और पूछना है तो आप पूछना है कि अधिर आप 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 जो है वो अब जाएगा आपके असेंब्ली में और एसेंब्ली कि पास कोई भी आक्ट लागू नहीं हो सकता है जबते कि सम्विधान की पत्ति है वो आपका असेंब्ली से जबते के पास नहीं होता मगर यह मसोदा तयार किया गया है और डिनेंस इसलिए क्योंकि बहुत चीज़ें पेंडिंग चल रही है उन लोगों को भी क्लेरिंस देना है तो उसके अधार पर यह एक निर्ने लिए लिए कि यह तो सेलेक्शन का आएक प्रोसेस वेगा नायक तो उसी पर उसी से आते हैं जैसा नाम स्पश्थ है जो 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 एक्टिज़ रहे हो और जो अधिस्ट्रों मेंपर होंगे वो आईस बो सकते हैं पीशेट्स बो सकते हैं उसी वालिफिकेशन्स कि इसमें जो लेटाउन हैं वो अधना ग्राई वालिफिकेशन्स हैं इसमें जो मेंबर होने के लिए हैं जो मैंबर उसमें आई से या पीशेस से जो एक पर्टिक्लाइस केल में रहे हैं वो मेंबर रॉपाएंगे और इसी तारह से जुदिशन मेंबर के लिए जो जुदिशरी साइट से आएंगे उनके लिए वाली शेक्रीत करीजिके लिए इन देखे लिए देखे लिए इसके लिए इस लिए घरश की फाइटिक लिए लिए कर दो कॉद्धिए हूँ कि यामक आयूग में नहीं किया है युग विश्यल का प्रस्तान यामक आयूग में भया है तो पुड़ा धर लखी चर्चा होगी वाहा सुंभाई होगी उसके वाद कि अधिए बहुत हम लोगों को मुखमंती जी को ये बड़ा दुखत समचार कल मिला था और तुरन मुखमंती जी ने आदेश दिया कि वहाँ पर आज पार्ट शरीर आने वाला है और उमीद करते हैं वह देड़ विज़ते की आएगा देड़ दो विज़ते की मेरट पहुच जाएगा और वहाँ पर जिलादिकारी से मैं स्वय संपर्क में भी हूँ तो आज सुरेश राना जी को सरकार की तर और जो भी परिवार के लिए जो जो एक धनराशी होती है और जो भी सहायता होती है परिवार में जो सदसे होते हैं के इनकी बाइब बच्चे जो भी अरवार के तो नौकरियां का होता है वो सब चीजें करी जाएंगी उसके लिए भी डियम को कह दिया वो पूरा बना लें जबते कि राना जी पहुचेंगे तो उनके परिवार से अलग से बैठ के बातचीत करी जाएगी मगर यह दुखत समाचार है और इतने कह सकते हैं कि अभी भी पाकिस्तान की तरफ से जो आदंकी घटनाया है वो चल रही है और समय समय पर उस पर कड़ी कारवाई भी करी जा र और हम लोग सब को भरोसा है अपने प्रधानमंती जी के उपर कि इसका भी जवाब पाकिस्तान को जरूर मिलेगा अगा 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 और नड़ा जी को कली मुखमंती जी ने उनको बदाई दी है साथी साथ हम में से कितने कैबिनेट मिनिस्टर्स और उनने जो पदादिकारी है उन लोग ने सबने अलग-अलग बदाई भी दी है ये एक अच्छा निर्णे है स्वास्वागत करते हैं कि नड़ा जी कोई आज के नहीं बहुत पुराने अनुभवी है और संग्ठन के वो बहुत ही अनुभवी है तो उससे हम सब लोग को पार्टी को पूरा लाब मिलेगा और अमिट साजी के अध्यक्ष है उनके नित्व में और नड़ा जी वर्किंग प्रेसिडेंट है दोनों मिलके पार्टी को और आगे ले जाएंगे हम लोग को पुरी उमिद है जसमेर कि अध्यक मैं अध्यक्री ही आगे अध्यक्री अध्यक्री जिता है दोर्व्षा यणयक्री है यह वादर्टी को में टाहिए को दोर्टी रहत्ता है अपनी अपनी आपनी इस तो अपने रहें आप है अपनी आप अन्य अपना परियाप को तो पर दो नियुक्त करें नियुक्त बिजली का संकल पुर्टब्देश सरकार का है और जो लोग हम पर उंगली उठा रहे हैं वो अपने गरेवान में जाकर जरूर देखें बहन मायवती जी अपने गरेवान में देख लें कि अंतिम यक्ति तक वो बिजली पहुचाने में पूरी तरह से विफल हुए भाई अफ इसी सादू संत को बिजली के तार चुने की जरूत नहीं है बिजली विजीवल है और सूरस्त के बाद सूर्य उद्य तक हर गाउं में ओजाला है कि बसपा बसपा और सपा और कॉंग्रेस यह अंधकार के प्रतीक थे कि अनौनत प्रदेश को अधेरे में डुआ के रखा थ जातकरों की बात है तो नियाम कायोग में विशह है और इसी दूप से सरकार संकल्बद्ध है अपने जो गरीब हैं किसान है उनको सरस्ती बिजली मिलें इसके लिए हम लोग संकल्बद्ध है धन्दवाद